दोस्तो आपके भी चैनल पर यूज कॉंटेंट आ गया आपने भी किसी का वीडियो उठा के डाला जिसके चलते आपके चैनल को सस्पेंड कर दिया गया आपके चैनल को डी मोनेटाइज कर दिया गया तो दोस्तो हम आपको बताएंगे आप कैसे अपील कर सकते हैं फेश आप आपको ध्यान रखना दोस्तों आप YouTube Studio जब open किजिएगा monetize वाला टाइब में जाएगा तो सबसे उपर में आपको दीखेगा यह चैनल विल भी सस्पेंड फ्रम दी यूटूब पार्टनर प्रोग्राम अंदी आपको डेट मिल जाएगा किस देट तक लिए water Zable हो जाएगा monetize है चैनल हुआ होगा ओर डीशेबल हो जाएगा आपको एक ऊपील चैनल को suspend कर दिया गया और यहां पर देख सकते हैं where's that you can do मतलब आप कुछ उनको बता सकते हैं समझा सकते हैं यह आप कर सकते हैं अपने चैनल का जो भी आप ज्यादा से ज्यादा knowledge उनको share कर सकते हैं share more information about your channel अपने चैनल के बारे में ज्यादा से ज्यादा आप जनकारी दे सकते हैं उसके बाद आपको if you think that we made a mistake अगर आपको लगता है हमने किसी हमने गलती की है हमने किसी का वीडियो उठा के अपने चैनल पर डाल है जिसके वज़ाए से आपके चैनल को कर दिया तो आपको एक अपिल बारे में दर्शाना असे आपने क्या गलती की है नहीं की आपको उसमें फोर्वाइड करना इन्फोर्मेशन जो भी आपकी है अगर आप किसी का वीडियो उठाकर डाले क्योंकि यूटुब पर खुद का वीडियो नहीं चलता अगर दूसरे किसी का वीडियो आप उठाकर अपने चैनल पर अपलोट कर दिजेगा तो दूसरे का वेल रिभीव यूर वीडियो एंड गेट बैक टू यू वीथ एडिसीजन वीदिन फोर्टिन डिज जब आप वीडियो बनाके अपिल कर दिजेगा अपिल वीडियो जब सम्मिट कर दिजेगा तो आपको 14 दिनों के टाइम मिलेगा इस 14 दिनों के अंदर में आपका जो भ दोस्तों आप लोगों को एक खास बात को धियान रखना अगर आपने चैनल पर गलती की है तो आपको कोई भी वीडियो को डिलीट नहीं करना है यहाँ पर साफ साफ लिखा है प्लीज डू नोट डिलीट एनी वीडियो आफ्टर रिभीव इस नोटिफिकेशन इफ यू इ तक लिन को डिलीट नहीं करना है यहीं तो यह न आपको खतरा में आ जाएगा और भी दिकत पढस देख सकते हैं अगर आप ने वीडियो को डिलीट कर दिजेगा तो आपको 90 दिनों का टाइम मिलेगा योर वीडियो विल भी रिव्यू बाई दा यूटूब टीम आपका यूटूब टीम आपके वीडियो जो अपिल किये उसको चेक करेगा अच्छे से देखिए अगर आपके चैनल में कोई भी गलतिया पाई जाती है तो आपके चैनल को 90 दिनों तक ले अगर आपको 90 दिनों का टाइम मिलेगा जिसके दोरान आप अपने चैनल पे जो भी गलतिया की उस गलतियो का आप सुधार सकते माली जे डिसक्रिप्सन गलत है चाहे आपने किसी का वीडियो उठा कर डाला है या रियूज कॉंटेंट के वज़े से आपके चैनल को मोनेटाइज नहीं किया है रिजेक्ट कर दिया गया है तो आप इस 90 दिनों के अंदर में आप उस सब को सही कर सकते दुसरे को वीडियो कर रहिएगा आपको मिलेगा रियाप्लाई करने का मोगा इन सभी बातों को आपको ध्यान रखना है यहां से आप अपील स्टार्ट कर सकते हैं देखिए हम आपको करके दिखाते हैं जिसी स्टार्ट अप्ल पर किलिक करते हैं तो कुछ ऐसा इंटरफेस आपको देखने के मिलेगा और यहां पर इंट्रोड़क्शन दिया है अप कि तरीके से वीडियो इसको आप बना के अपील कर सकते हैं यहां पर लिखा एक नंबर में किरियेट एवीडियो फोर योर अपील आप जिस भी लैंगवेज में वीडियो बनाते हैं उस लैंगवेज में आपको अगर आपने कोई गलती किये उस पर आपको दिखाना है से हाँ हमने गलतिया किये उसको आपको दिखाना है आपको YouTube पॉलिशी जो है उसको फॉलो करना जिस भी आपका वीडियो से आपके चैनल पर यूज कांटेंट आया है उसके बारे हम कुछ बतानी है जादा नहीं थोड़ा बहुत बतानी है हमने चोरी किये है उने किसी सोसल मीडिया अप से उठाके वीडियो अपलोड कर दिया जिसके वज़ए से हमारे चैनल पर यूजaler को दिमोनेटाइज कर दिये गहा हम आपको वीडियो में साफसा बताना परेगा उसके बाद आपको ये एक इंक्लूडिंग हुआ यू फिल्म एडीट विडिट एम कैसे बनाते हैं विडियो कैसे एडिट करते हो आपको दिखाना अगर अब मोगाल परिया का उसमें लगाना पर इचाना पर अगर आप थांबनेल बनाते हैं उसको दिखाना पर विडिक से कहना तो architectural बनाते members हम इससे मतलब वीडियो इडिट करते हैं उसाब आपको दिखाना परेगा यूटुब को विश्वास दिलाना परेगा से हाँ आप यूटुब पे मेहनत करते हैं आपके मेहनत का उपर नाम है तो आपको फेश्टों मोनेटाइज करते हैं चैनल आपको विश्वास दिलाना प करते हैं आप दिमाग से सोचते हैं या कहीं से लिखते हैं कहीं से चोड़ी करते वह भी आपको बताना है तो उससाव बातों को उसमें डालना परेगा उसके बाद यहां पर यह भी बात लिखा है So your production process include any script, special editing technique or narrative आपको हम कहें इससे पहले आप जो भी वीडियो setup उटफ है आप वीडियो कैसे इडिट करते हो उससब दिखाना है इस सब आपको दिखाना परेगा आपको भी इसमें जिस अपिल वीडियो बना है उस अपिल वीडियो में आपको इस सब बातों को ध्यान रखना है और इस सब बातों को इसमें दिखाना है दोस्तों देखिए इन सभी बातों को हम ध्यान में रखते हुए एक हम वीडियो बना है आपके लिए देखिए ऐसा वीडियो आपको भी बनाना है इसलिए हम फोन नहीं चला रहे हमारा चोटा वला भाई फोन चलाता था किसी सोसल मीडिया प्लेटफ़र्म से लिए अपके डाल दिया जिसके वजह से हमारे चैनल पर यूज चांटेंट आ गया है चैनल सर्पेंट हो गया शर हम आपको बिडियो बनाया है विडियो बनाया है और यहाँ पे वीडियो को upload अपने चैनल पे करना, unlisted में, unlisted करके अपने चैनल पे upload कर देना है, और यहाँ पे उसका URL टालना है, यहाँ पे देखिए दूँ नमबर में क्या लिखा है, submit your appeal by 2 Dism4, 2 Dism4 से पहले इसको appeal वीडियो करना है after create a video for your appeal upload it to your channel as unlisted then paste the video URL below मतलब हम कहें न जो भी आप video बना है उसको यूटूब अपने YouTube channel पर upload करना है उसको अनलिस्टेट करना है उसको अनलिस्टेट करके upload करना है और उस video का URL copy करके यहाँ पे नीचे दिया है video URL आप यहाँ करना है उसके बाद आपको जो दो terms and condition उसको आपको accept करना है यहाँ पर साफ निखा है अब जो भी video upload किया है उस video को future में डिलेट नहीं करना है आपको terms and conditions को accept करना है यहाँ पर लिजिए I understand that I sold not delete this appeal video in the future आपको future में कभी भी video को delete प्रेट नहीं करना जो अपिल वीडियो आपने बनाया है और टर्म संड कंडिशन दोनों को एक्सेप्ट करना और आपको समिट कर देना तो कुछ ऐसा इंटरफेस आपको मिलेगा यह अपिल वाज समिटेड और जिस भी डेट को आपकी जियेगा उस डेट को वी वेट करना पड़ोत आपका हो गिया है और आपको रिजोल्ट यहां पर आपको मिल जाएगा अगर आपने गलती की है तो आपको 90 दिनों का आपको टाइम मिलेगा जो गलतिया कि आपको गलति को सुधारने के लिए फिर आप 90 दिनों के बाद अपलाई करिएगा फिर आपके चनल मोनिटाइज कर दिया जाएगा तो दोस्तों आज के लिए इतना है फिर मिलते किसी नए वीडियो के साथ लब यू